How are you. आज मैं आपको क्लास थर्ड का Chapter-10 Sammy'sTrick, सैमी की चाल का बुक वर्क क्लियर करूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब मेरे कर दे मेरे चैनल को और मुझे कमेंट करके thanks ma'am ज़रूर बोल देना। ओके, तो यहाँ देखिए, what did Sammy break. जो सैमी था, जो ये सैमी लड़का था, उसने क्या तोड़ा था? उसने एक फ्लावर पॉट तोड़ा था। Sammy's mother asked him to paint the, Sammy की मम्मी ने क्या पेंट करने के लिए उसको क्या पेंट करने के लिए कहा था? फेंस। जब उसने एक फ्लावर पॉट तो, तोड़ दिया था तो सैमी की मदर ने पनिशमेंट के तौर पे उसको फेंस को पेंट करने के लिए बोला था। What did Monu offer Sammy. Monu ने सैमी को क्या ऑफर किया? जब सैमी दीवार को, फेंस को पेंट कर रहा था तो सैमी अपने काम से बोर हो चुका, तो उसने अपने दोस्त को बोला कि मैं बहुत ही अच्छा काम कर रहा हूँ, मैं एक आर्ट कर रहा हूँ। तो उस, तो मोनू ने भी उस काम को करना चाहा, तो मोनू ने सैमी को क्या ऑफर किया कि मुझे ये वाला काम जो फेंस है उसको पेंट करने दो, तो उसने कैंडी ऑफर की थी। What did Sammy's mother give him to as a reward. Sammy की मम्मी ने रिवार्ड के तौर पे उसको क्या दिया कि सैमी ने बहुत अच्छा काम किया तो उसको इनाम मिलना चाहिए, तो सैमी की मम्मी ने उसको एक चॉकलेट दी थी। Sammy's mother was surprise at the well painted. Sammy की मदर क्यों हैरान हो गई कि उसने बहुत अच्छा क्या किया है, पेंट। आगे देखिए, true false. Sammy was a naughty boy. Sammy एक नोटी बॉय था। Yes. Sammy's mother did not like him. Sammy की मदर उसको पसंद नहीं करती थी। ऐसा हो सकता है कि कोई माँ अपने बेटे को पसंद ना करे, तो इसका आंसर फॉल्स आएगा। Sammy broke the window pane. Sammy ने खिड़की का शीशा तोड़ा था? नहीं, उसने एक फ्लावर पॉट तोड़ा था। Sammy's mother told him to paint the fence. Sammy की मम्मी ने उसको फेंस को पेंट करने का काम दिया था। Yes. Monu offered candy to Sammy. Monu ने सैमी को कैंडी ऑफर की थी। यस। तो यहाँ देखिए, make sentences using the following words. तो हमें यहाँ सेंटेंसेस बनानी है। Naughty, Sakshi is a naughty girl. Sakshi एक नोटी गर्ल है। Broke, he broke the vase. उसने गुलदस्ता तोड़ा। Fence, he painted the fence well. उसने फेंस को बहुत ही अच्छे से पेंट किया। Trick, he played a wonderful, he played a wonderful trick on his friend. उसने अपने दोस्तों के साथ एक अच्छी चाल खेली। Surprise, I was surprise to see her. मैं उसको देखकर सरप्राइज हो गया। आगे देखिए, The sky is above the mountains and हम अपने इसमें एंड का यूज करना है। Join the following pairs of sentence, conjunction use करना है, इसमें हम एंड का यूज करेंगे। तो देखिए the sky, the sky is above the mountains and the house is below the mountains. और हाउस जो स्काई है वो माउंटेन्स के ऊपर है और घर है वो माउंटेन्स के नीचे है। ही एंटर द होटल एंड, यहाँ पर ही दोबारा यूज नहीं करेंगे हम, तो and ask for a cup of tea. वो होटल में एंटर किया और उनको कप ऑफ टी पूछा गया। Monu went to see the movie but could not get the ticket. Movie Monu, Monu था वो मूवी देखने गया परंतु उसको वहाँ पर टिकट नहीं मिली। हमने यहाँ कंजक्शन का यूज करना है, एंड और बट का यूज कर रहे हैं हम। The garden is in front of house, जो गार्डन है वो हमारे हाउस के सामने है। And garage is behind it, और गैरेज इसके पीछे है। आगे देखिए, there is tall tree near the hill, यहाँ पर एक लंबा वृक्ष है, sorry there is a tall tree and small hut near the hill, क्योंकि यहाँ पर नियर द हिल है, यहाँ भी नियर द हिल है, तो हम इसको एक बार यूज करेंगे। There is tall tree and small hut near the hill. आगे लास्ट देखिए, Rohan went park, Rohan went to park and played football. Okay, आगे देखिए, sweets are in the room, the room is locked. जो स्वीट्स हैं वो कमरे में हैं परंतु कमरे को ताला लगा हुआ है, तो हम लिखेंगे sweets are in the room but it is locked, परंतु यह लॉक है। आगे देखिए, there are books on the table, there are paper on the table. अब यहाँ देखिए टेबल पर बुक्स और पेपर दोनों हैं, तो हम लिखेंगे there are books and papers on the table. Okay, have a nice day.